हाय, मैं हूं पूजा, स्वागत करती हूं आपका मेरे चैनल Cooking With Pooja में। दोस्तों आज बना रही हूं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी। तो देखिए दोस्तों, क्रिसमस आने वाला है और हर घर में हर बच्चा डिमांड करता है केक खाने की। तो आज मैं बनाऊंगी Eggless mava Cake, जो मुंबई और पुणे का मशहूर केक है दोस्तों, जो पारसीज बेकरीज में काफ़ी पसंद किया जाता है। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है दोस्तों। सही मेजरमेंट के साथ मैं आपको इसकी रेसिपी बताऊंगी तो काफ़ी अच्छा बनेगा दोस्तों। तो आप मेरी रेसिपी को एक बार जरूर से follo kijiyega. तो चलिए बना लेते हैं इसे।
तो देखिए मैं बना रही हूँ यहाँ पर इस पतीले में केक। आप चाहें तो किसी कुकर में बना सकते हैं, किसी कढ़ाई में बना सकते हैं। तो इसे आपको सबसे पहले पाँच मिनट के लिए प्री हीट कर लेना है। तो देखिए डायरेक्ट केक को हीट ना लगे इसलिए यहाँ पर रख रही हूँ मैं दो जालियाँ। तो एक मैंने छोटी जाली ले ली है और एक ले ली है मैंने बड़ी जाली। आप चाहें तो नीचे स्टैंड रख करके भी एक ऊपर से प्लेट रख सकते हैं। तो आप जब भी बेकिंग करें तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपका बर्तन पहले से ही प्री हीट हो। तो इससे आपके केक को बहुत ही अच्छे से हीट मिलेगी और बहुत ही अच्छे से उसकी कुकिंग होगी। तो देखिए दूसरा काम आपको ये करना है कि जिस भी बर्तन में आपको केक बनाना है उसे पहले से ग्रीस कर लीजिए और उस पर Maida डस्ट कर लीजिए, या फिर आप चाहें तो नीचे Butter पेपर लगा करके भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसे हम रखेंगे साइड में। अब बनाएंगे हम अपना स्पेशल Mava Cake. तो यहाँ पर ले लिया है मैंने 100 ग्राम के आसपास Butter. तो देखिए मैं यहाँ पर पूरा Butter यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर 50 ग्राम Butter और 50 ग्राम ऑयल यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो 100 ग्राम ऑयल ही आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसे अभी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि आपको सारी की सारी चीज़ें रूम टेम्परेचर पर ही लेनी है। अभी यहाँ पर डालूंगी मैं 3/4 cup Sugar पाउडर। तो देखिए Sugar डाल करके भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। Sugar के मिक्स होते ही यहाँ पर डाल दूँगी मैं 1/4 cup Condensed Milk, जो होममेड है। मैंने आपको इसकी रेसिपी पहले ही दे दी है। तो देखिए अगर आप चाहें तो Condensed Milk यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास Condensed Milk नहीं है तो आप इसकी जगह 1 cup भर करके Sugar पाउडर यूज़ कर लीजिए। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए बैटर हमारा काफ़ी हल्का हो चुका है। अभी यहाँ पर डालूंगी मैं 1/4 cup दही यानी कि Curd. फिर से थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी। आधा टीस्पून डाल दूँगी मैं यहाँ पर Vanilla esance. तो काफ़ी अच्छा सा फ्लेवर आएगा इससे केक में। थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे।
देखिए आधा कप लिया है मैंने दूध, तो इसमें मैंने पूरा दूध यूज़ नहीं करना है, मैं थोड़ा सा ही दूध यूज़ करूँगी। इसमें से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे, ज़रूरत होगी तो हम बाद में इस Milk को यूज़ करेंगे। तो दूध डालने के बाद थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और अभी हम डाल देंगे अपने ड्राई INGREDIENTS. तो यहाँ पर आपको छान करके ही अपने INGREDIENTS लेने हैं। तो यहाँ पर ले रही हूँ मैं 1.5 कप Maida, 1 टीस्पून लूँगी मैं यहाँ पर Baking powder, हाफ टी स्पून लूँगी मैं यहाँ पर Baking Soda. तो देखिए आपको मेज़रमेंट का काफ़ी अच्छे से ध्यान रखना है बेकिंग करते समय। छान लेंगे इनको and cut and fold method से हमें इसे मिक्स कर लेना है। तो काफ़ी आराम से आप इसे मिक्स कर लीजिए। तो देखिए हमारे ड्राई INGREDIENTS मिक्स हो चुके हैं। अभी यहाँ पर डाल दूँगी मैं 150 ग्राम Mava. आप देखने जाएँ तो मैंने 1 कप भर करके मैंने Mava लिया है यहाँ पर। तो Mava डाल करके हमें ओवर मिक्स नहीं करना है। तो देखिए बचा हुआ दूध है वो भी मैं इसमें डाल दूँगी, क्योंकि काफ़ी गाढ़ा सा लग रहा है हमें ये अपना बैटर। काफ़ी हल्के से हाथ से हमें इसे मिक्स कर लेना है। तो देखिए Mava डालने के बाद भी हमने मिक्स कर लिया है। अभी हम डाल देंगे बहुत ही अच्छे फ्लेवर के लिए यहाँ पर इलायची का पाउडर। बहुत टेस्टी लगता है दोस्तों ये Mava Cake. ये मुंबई और पुणे की शान है, वहाँ की बेकरीज़ में बहुत पसंद किया जाता है। पारसी लोगों का मोस्ट फेवरेट केक है ये। तो काफ़ी दोस्तों बहुत अच्छा लगता है ये खाने में। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर से ट्राई kijiyega. इस क्रिसमस आप अपने बच्चों को ज़रूर से इसे बना करके खिलाइएगा। तो देखिए आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, काफ़ी गाढ़ी है। ये इसी तरह का होता है इसका बैटर, बिल्कुल भी पतला नहीं होता है। तो इसे हम कर देंगे केक टिन में ट्रांसफ़र, जिसमें भी हम केक बेक कर रहे हैं। बैटर डालने के बाद 3 से 4 बार हमें अच्छे से टैप कर देना है। ऊपर से डाल दूँगी मैं यहाँ पर कटे हुए बादाम। आप चाहें तो थोड़े से पिस्ता भी यहाँ पर डाल सकते हैं। अगर आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद नहीं है तो आप यहाँ पर टूटी फ्रूटी भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने प्री हीट किया हुआ पहले से बर्तन रखा है, वहाँ पर रख दूँगी मैं अपना केक और गैस को स्टार्टिंग में करूँगी मैं 5 मिनट के लिए हाई। तो देखिए 10 मिनट के बाद मैं आपको अपना केक बता रही हूँ, काफ़ी अच्छे से फूल चुका है ये केक। 5 मिनट हाई गैस के बाद आपको गैस एकदम स्लो रख देनी है। तो लगभग 20 से 25 मिनट में आपका ये केक बनकर के तैयार हो चुका है। दोस्तों कभी-कभी हीट के ऊपर भी जाता है कि कभी-कभी 5 मिनट कम और 5 मिनट ज़्यादा लगती है। तो लगभग 30 मिनट के अंदर आपका पूरा ये केक बनकर के तैयार हो जाएगा।
तो देखिए मेरे टच करने के साथ ही आपको पता चल रहा होगा कि कितना सॉफ्ट हमारा केक बनकर तैयार हुआ है। रियली दोस्तों बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है Mava Cake. तो देखिए मैं आपको उसको चारों साइड से दिखा देती हूँ। बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है हमारा Mava Cake और काफ़ी अच्छे से बेकिंग हुई है इसकी। तो आप इस रेसिपी को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर से kijiyega और इस क्रिसमस अपने बच्चों को ज़रूर से इस को बनाकर खिलाइएगा, आपके बच्चे खुश हो जाने वाले हैं। तो देखिए इसे अभी हम कट कर लेते हैं। काफ़ी फ्लफ़ी बना है। तो देखिए Mava Cake में एक ख़ास बात और होती है कि इसमें जाली बिल्कुल भी नहीं पड़ती है। फूलता काफ़ी अच्छे से है, लेकिन इसमें जो जाली है वो दिखाई नहीं देगी क्योंकि काफ़ी हैवी होता है ये केक और काफ़ी टेस्टी भी दोस्तों। तो इस रेसिपी को आप मेरे कहने से एक बार ज़रूर से ट्राई kijiyega. अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।